ना तोड़ी सलाखे ना तोड़ा ताला फिर अरे ये क्या हुआ देखा अपने पतले होने का फाइदा एक चोर को पतला होना उसके लिए कितना का मया अकसर फिल्मों में दिखाते हैं कि पुलिस पहले काफी मशक्कत के बाद चोर को पकड़ती है और फिर उसे जेल की सलाखों के पीछे डाल देती है के प्मप्री चिंचवड में कुछ ऐसा ही हुआ लेकिन यहां के ठाने में बने कारगार सी जोर जिस तरह से भागा उचौकाने वाला है पुलिस भी उसकी हरकत से हैरान रह गई दरसल महराश्रा के पूने जिले की पिंप्री चिंचवड की चाकर पुलिस में एक ऐसी घटना घटी जिससे पुलिस स्टेशन में मौझूद सभी पुलिस अलिकारी और पुलिस करमचारी हैरान रहे गए दरसर पिंपरी चिंचवार की चाकर पुलिस में पुलिस को जानकारी मिली थी कि कुछ चोर चाकर इलाके में चोरी करने का प्लान बना रहे हैं पुलिस ने अपना जाल फैलाया और कुछ चोरों को रंगे हाथों गिरफतार कर लिया पुलिस अफसर्ट चोरों को गिरफ़तार कर चाकन पुलिस टेशन लेकर आये और वहाँ के लॉक अप में सब को बंच कर डाला सुमवाल के सुभैज 6 बज़े अचानग एक चोर चाकन पुलिस टेशन के लॉक अप में नहीं दिखा हलाकि चोर फरार होने की कोशिश कर ही रहा था कि पुलिस ने उसे फिल पकड़ दिया चोर की हरकत से पिप्रिज इंटुवर की चाकर पुलिस टीशन के अधिकारी और पुलिस करमचारी भी हैरान रहा गया दरसल ये चोर बाहर तो आ गया लॉक अप से सलाको को बिना तोड़े कैसे निकले तो आज़े अधिकारी चोर का शरीर इतना पतला था कि वो वो लॉक अप में असानी से आर पार जा सकता था और इसी का उसने फायदा उठाया चोर की बातों पर पहले चाकर पुलिस अधिकारीों को तो विश्वास नहीं हुआ फिर चोर ने उन्हें ऐसा सामने करके दिखाया जब चोर उनके सामने भी पहले जैसी सलाखों के बीच से निकल गया तो वो चौक गए अब आगे ऐसे घटा ना हो इसके लिए अपिप्री चिंचवर के चाकर पुलिस टेशन के अधिकारी फ्लाक अप है जाली लगाने की तयारी कर रहे है मेट्रो मुंबाई के लिए रहुल शुक्ला के साथ तरब